सो हेलो hip hop के दीवानों, कैसे हो भाइयों आप सब। शुरू करते हैं RAFTAAR से। सो RAFTAAR ने कल एक स्टोरी शेयर करी कुछ ऐसी हार्ट ब्रोकन इमोजी के साथ। मे बी शायद kalamkaar में जो सीन चल रहा है उसी से रिलेटेड थी, शायद उनको भी अच्छा नहीं लग रहा है। खैर कुछ ही देर बाद उन्होंने ये स्टोरी डिलीट कर दी थी। इसके अलावा kalamkaar लेबल ने कल अपने इंस्टाग्राम से पुराने सारे पोस्ट रिमूव कर दिए थे। वहां सिर्फ दीप कालसी और यूनान के गानों के पोस्ट थे, RAFTAAR और कृष्णा के गानों के पोस्ट हटा दिए थे। जिसके बाद ऑडियंस को लगने लगा कि शायद कृष्णा ने भी kalamkaar छोड़ दिया है, बट उसके कुछ ही देर बाद kalamkaar ने अपने पुराने पोस्ट दोबारा पब्लिक कर दिए। नेक्स्ट अपडेट एमीवे की तरफ से। सो कल गुरु पूर्णिमा के दिन एमीवे का हिंदुस्तान टाइम्स से एक आर्टिकल आउट हुआ है जहां एमीवे ने Eminem, Tech Nine and Lil Wayne को अपना गुरु बताया है। उन्होंने कहा है, they have been my true gurus, their songs have inspired a little boy from Mumbai's Antop Hill to become one of India's top rap artist. Next update Divine ने जो कल सिद्धू मूसेवाला के साथ ट्रैक अनाउंस करा है वो पोस्ट फिलहाल डिवाइन का मोस्ट लाइक्ड पोस्ट बन चुका है with around five lakh seventy thousand plus likes and even most commented post भी with around twenty seven thousand comments. इससे आप अंदाजा लगा सकते हो गाने को तगड़ा रिस्पॉन्स मिलने वाला है। नेक्स्ट अपडेट एमसी स्टैन से रिलेटेड। तो एक यूट्यूबर क्रेजी दीप ने पुनीत सुपरस्टार को रोस्ट करते हुए एक वीडियो अपलोड करी है जिसमें उन्होंने स्टैन को भी थोड़ा ट्रोल करा है, बट उसके बाद पुनीत सुपरस्टार के फैंस के बारे में भी बात करी है कि किस तरह वो एमसी स्टैन को अब्यूज कर रहे थे।
पुनीत सुपरस्टार या मैं कहूं कि सेल्फ प्रोक्लेम्ड सुपरस्टार, जिसे बेरोजगार लोग लॉर्ड कहते हैं, दसवीं फेल बच्चे जिसे अपना बाप मानते हैं और छपरी लोग क्रिंज कहते हैं। और मैं इस छपरी की नहीं, इसकी बात कर रहा हूं। एमसी स्टैन ने बिग बॉस में इसके कंटेंट को क्रिंज कहा और उसके बाद से इसकी ऑडियंस एमसी स्टैन को ऐसे गालियां दे रही है। मास बुली करने को इसकी ऑडियंस सपोर्ट कहना कहती है। मतलब आप किसी को सपोर्ट करने के लिए किसी और क्रिएटर की मम्मी को गाली दे रहे हो।
तो बस यार इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.